हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फिर से आ गई हूँ यूजफुल सी tips and trick video लेकर। छोटी छोटी जो टिप्स होती हैं हमारे घर के किचन के काम को बेहद आसान बना देती है। तो घर से जुड़ी, kitchen se Judi ऐसी ही usefulTips मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपके बेहद काम आने वाली है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ऐसी ही useful tips and trick मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, पहली ट्रिक हमारी डोरमेट को लेकर है। इस तरह के ग्रास वाले डोरमेट जब हम यूज़ करते हैं ना, तो इस पर फिसलने का बहुत ही ज़्यादा डर बना रहता है। बच्चे गिरने का डर रहता है, छोटे बच्चे खेलते रहते हैं तो स्लिप होने का डर बना रहता है। ऐसे में हम क्या करें? देखिए, इस तरह के जो ग्रास वाले ये पायदान होते हैं ना, इनके नीचे ये इस तरह की प्लास्टिक होती है, तो इसलिए ये ज़्यादा फिसलते हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही यूज़फुल सी ट्रिक बताऊंगी जिससे आपका काम बेहद आसान होने वाला है। करना क्या है, देखिए आपको ले लेनी है डबल साइडेड टेप। जी हाँ फ्रेंड्स, हम यहाँ पर डबल साइडेड टेप का यूज़ करने वाले हैं। डोरमेट को उल्टा कर लेना है और हमें देखिए, मैं फिंगर की हेल्प से आपको बता रही हूँ कि मैं इसको कहाँ पर लगाने वाली हूँ। यहाँ पर चाहे आप चारों साइड में भी लगा सकते हैं, जैसा भी आपको इजी लगे। इस तरह से देखिए मैंने एक साइड कर दिया है और दूसरी साइड भी मैं इस तरह से डबल साइडेड टेप लगा दूंगी। आप चाहे तो चारों कोनों पर भी डबल साइडेड टेप लगा सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छी तरीके से फिक्स हो जाएगा। तो दोनों साइड मैंने डबल साइडेड टेप लगा दी है। अब इसको, इसकी जो ऊपर की पिन्नी है वो निकाल देंगे। तो ये देखिएगा, ये मैंने दोनों साइड की निकाल ली है। अब हम इसको देखिए फिक्स करेंगे। जहाँ पर भी हमें इसको डोरमेट को रखना है वहाँ पर हम इसे रखेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, बिल्कुल भी अपनी जगह से हटने वाला नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से चिपक जाएगा। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो इस तरह के डोरमेट अगर आप यूज़ करते हैं या कोई भी डोरमेट आप पे भी आप इसको लगा सकते हैं। कुछ इस तरह से देख सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो मैं आपको पैर से भी करके दिखाऊंगी कि ये अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। तो आप देख सकते हैं मैं कितनी ज़ोर ज़ोर से पैरों से कर रही हूँ, तो ये अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो आप इस तरह से ट्राई ज़रूर से कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। बच्चे बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे, एक जगह ये फिक्स रहेगा। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपको बेहद पसंद आई होगी। चलिए फ्रेंड्स, अगली यूज़फुल ट्रिक देख लेते हैं। अगली ट्रिक हमारी राशन को लेकर है। देखिए, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि सारे डिब्बे भर जाते हैं, हमारे पास कोई कंटेनर नहीं रहता है, तो ऐसे में हम क्या करें? और अगर हम कोई चीज़ यूज़ करते हैं और फिर उसको ऐसे ही खुली छोड़ दें तो ख़राब होने का डर रहता है। तो हमें करना क्या है, देखिए इस तरह की बोतल हम सबके घर में पड़ी ही रहती है। हमें इसे चाकू गर्म कर कर इसको इस काट लेना है। मैं आपको बता रही हूँ कितना कट करना है।
तो ये देखिएगा, मैंने इसको कट कर लिया है बोतल से। हमें इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत है, ढक्कन की भी और इसकी भी। अब ये देखिए, सूजी का पैकेट है, इसका सूजी को रखने के लिए मेरे पास डिब्बा नहीं था तो मैं क्या करने वाली हूँ, मैंने इसको कट कर लिया था। अगर मैं इसको ऐसे ही रख देती तो सूजी ख़राब हो जाएगी। तो देखिए, हमें इसमें इस तरह से बोतल को डाल देना है और यहाँ पर हमें रबड़ बैंड लगा देना है। देखिए, ये वाला हमें इसमें दो तीन रबड़ बैंड लगा देना है, जिससे कि ये अच्छे से इसमें सेट हो जाए। तो ये देखिए, मैंने इसमें दो रबड़ बैंड को अच्छे से लगा दिया है, जिससे कि ये ना निकले। अब आप देख सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी तरह से इसमें सेट हो चुका है। अब आप इसको यूज़ कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से और फिर आप इसको ढक्कन लगाकर रख सकते हैं। इससे आपका जो और सामान है पैकेट में वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये देख सकते हैं। चलिए मैं आपको इसको इस्तेमाल कर कर दिखाती हूँ। जैसे कि ये सूजी का पैकेट है, तो जब मुझे सूजी इसमें चाहिए होती है तो मैं इसको कुछ इस तरह से निकाल लेती हूँ और फिर ढक्कन बंद कर कर रख देती हूँ। उम्मीद करती हूँ ये आइडिया आपको पसंद आया होगा, आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अगली यूज़फुल ट्रिक देख लेते हैं। अगली ट्रिक हमारी किचन से लेकर है। फ्रेंड, जब हम किचन का सारा रात का काम निपटा कर तवे को और चकला बेलन को ऐसे ही स्लिप पर छोड़ देते हैं, तो जब हम देखते हैं तो इस तरह से देखें रात में तवे पर या चकला बेलन से इस तरह के छोटे-छोटे से कॉकरोच कीड़े मकोड़े आ जाते हैं। और जब हम मॉर्निंग में इसको यूज़ करते हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा इसको पानी से धोकर ऐसे ही यूज़ कर लेते हैं। लेकिन मैं आज आपको बहुत ही यूज़फुल सी ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आपको इस प्रॉब्लम से दूर हो जाएगा। तो रात में आप एक ये छोटा सा काम कर लीजिएगा, तवे को अच्छे से धो लीजिएगा। धोने के बाद आप एक पॉलीथीन ले लेनी है और पॉलीथीन में आपको तवे को रख देना है। तो ये देखिएगा, तवे को मैं पॉलीथीन के अंदर डाल दूंगी और जो मेरा बेलन है वो भी मैं इसके अंदर ही रख दूंगी। तो इससे क्या होगा फ्रेंड, जो इसमें कीड़े मकोड़े कॉकरोच आएंगे तो वो नहीं आने के हैं। तो आप इसको मॉर्निंग में डायरेक्ट आप यूज़ कीजिएगा, धोने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए, उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आप अपने किचन के काम में इसको ज़रूर से शामिल कीजिएगा, आपका काम बेहद आसान होने वाला है। तो मैं तो रात में ऐसे ही करके रख देती हूँ, तो मुझे मॉर्निंग में तवे को धोने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो मेरा काम फटाफट हो जाता है। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। चलिए फ्रेंड्स, अगली यूजफुल ट्रिक देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ज़्यादातर हम अपने बालों में ऑयल रात में ही लगाते हैं और फिर जब हम ऑयल लगाकर सोते हैं ना, तो हमारे तकिए पर कुछ इस तरह से ऑयल लग जाता है। हम इसको कितना ही साफ़ कर ले, ये साफ़ बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये देख सकते हैं, ये मेरी बेटी ने आ, लगाया था तो वो इस पर ऑयल लग गया है। मैंने कपड़ा भी डाला था फिर भी वो हट गया था। तो आज मैं आपको बहुत ही यूज़फुल सी ट्रिक बताऊंगी जिससे कि आपका तकिए बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे, ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगने का। हम क्या करते हैं, देखिए जब हम ऑयल लगाते हैं तो हम ऊपर से इस तरह से कोई भी कपड़ा डाल देते हैं, तो वो क्या होता है, रात के टाइम पे सोने में इधर उधर ये कपड़ा हट जाता है, तो फिर भी हमारा जो तकिया है वो गंदा हो जाता है। लेकिन मैं आज आपको बहुत ही यूज़फुल सी ट्रिक बताने वाली हूँ, जिससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। आपको करना क्या है, मैं टी शर्ट का ही यूज़ करने वाली हूँ। पुरानी कोई टी शर्ट ले लीजिएगा और इस तकिए को टी शर्ट के अंदर कुछ इस तरह से डाल दीजिएगा। इससे क्या होगा ना फ्रेंड्स, जब आप इस तरह से यूज़ करेंगे ना, करवट लेने पर भी ये बिल्कुल भी हटने वाला नहीं है। इससे आपका तकिया बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा, ये अपनी जगह पर बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। देखिए, कोई पुरानी टी शर्ट ले लीजिएगा, इस तरह से तकिए को पहना दीजिएगा और तब आप इसको लगाएंगे ना तो आपका काम बेहद आसान हो जाएगा, ये अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। तो जब भी आप ऑयलिंग करें तो इस तरह से तकिए में ज़रूर से लगा के रखिएगा, तो आपका तकिया बिल्कुल साफ रहेगा, गंदा नहीं होगा। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। कौन सी ट्रिक आपको ज़्यादा बेहतर लगी कमेंट बॉक्स में मेरे से ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और फिर से मैं आपसे यही बोलूँगी, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ऐसी ही useful tips and trick मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye friends.